Subscribe to TechNowReview to get all kinds of tech news and press the bell icon to get notified for our future uploads. Hello guys, कैसे है आप लोग, आज हम इस वीडियो में गेमिंग टेस्ट करने वाले हैं Asus Zenfone Max Pro 6GB variant के साथ. और हमने दोनों गेम इंस्टाल कर लिए इसमें, वन है PUBG Mobile और दूसरा है Asphalt 9. तो वीडियो के एंड तक देखते रहे हैं पर वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे इंस्टार्ग्राम को फॉलो कर लिजें, लिंक्स आपको दिखाए देरा है स्क्रीन पे. तो वाइस आप में कुछ लोग बेंचमार्क में विश्वास रखते हैं, पहले हम जल्दी से देख लेते हैं Zenfone Max Pro 6GB version का Antutu Benchmark score. तो Antutu score इसका आया है 1,14,834 जो kind of average है, हाला कि Redmi Note 5 का भी Antutu score काफी हद तक सेम है. तो स्टार्ट करते हैं Gaming, तो हमने अलवड़ी Asphalt 9 और PUBG को इंस्टॉल कर लिये हैं और स्टार्ट करते हैं Asphalt 9 से. इस टेस्ट के लिए हमने Asphalt 9 का Graphic Setting Highest में कर दिया है, तो स्टार्ट करते हैं Race और देखते हैं कैसा perform करता है Zenfone Max Pro Asphalt 9 में. आप देख सकते हैं कि Asphalt 9 एकदम स्मूथ चल रहा है, कोई भी लैग वगड़ा या फिर स्टर्टर कुछ भी आपको दिखाई नहीं देगा इस फोन में Asphalt 9 खेलने के टाइम. और जो best चीज मुझे इस फोन का लगता है वो है इसका display. इस फोन का display बहुत ही vibrant और bright है और Asphalt 9 का rich graphics इसमें काफी अच्छा लगता है. और अगर आप heating की बात करें तो अभी तक हमने more than two races को खतम कर लिया है और सामने के side मतलब screen में एकदम भी heating नहीं है. वैसे इस room में अभी AC चल रहा है पर फिर भी जो usual heating होता है कोई भी phone में game खेलने के time वो भी आपको Asphalt 9 खेलने के time दिखाई नहीं देगा. तो आप देख सकते हैं कि Asphalt 9 काफी अच्छा चलता है इस 6GB variant में तो अब check कर लेते हैं कि PUBG कैसा चलता है. तो गाइस PUBG जो game है वो बहुत ही जादा graphics intensive game है और यह game आपकी phone की जो CPU और GPU है उसको maximum level में use करता है जिसके लिए आपकी phone में काफी जादा battery drain होता है यह game खेलने के time. So अब battery percentage आप देख सकते हैं 69% है और चला लेते है PUBG Mobile. तो इस पहले देख लेते हैं graphics settings आप देख सकते हैं हमने graphics को balanced में रखा है और frame rate को medium में रख दिया है अगर आप देखते हैं कि lag या फिर stutter जैसा कुछ हो रहा है तो आप settings को smooth में कर सकते हैं जिससे आपको better performance मिलेगा पर graphics में कुछ changes आएगा graphics उतना जादा अच्छा नहीं दिखाए देगा smooth में अगर आप settings को कर देते हैं तो इस पहला solo match चला लेते हैं तो मैं अपना honest review आपको बता रहा हूं PUBG काफी अच्छा चलता है इस phone में इस game को खेलने के time आपको lag नहीं मिलेगा पर अगर आपको chicken dinner चाहिए most of the time तो आपको मैं recommend करूंगा smooth settings में इस game को चल सब्सक्राइब के पीछे बैट के खेलने के वज़े से ऐसा लग रहा है पर फिर भी आपको ऐसा लगेगा कि around 20 to 25 frames per second मतलब 20 to 25 fps में यह game run कर रहा है जिसके वज़े से अगर जट से कोई enemy सामने आ जाता है तो आप उतना fast react नहीं कर पाएंगे तो बेटर है कि आप इसको low settings म में चलाए maximum performance के लिए एन्वेज मुझे around 5 kills मिला second solo match में और overall performance अगर आप बात करते हैं then considering the price में काफी impressed हूँ इसकी gaming performance को लेके तो around approximately 15 minutes continuously PUBG खेलने के बाद चलिए देख लेते हैं battery percentage कितना है इस बैटरी percentage अभी 65% है इसका मतलब 4% ड्रेन हुआ battery 15 minutes PUBG खेलने के बाद without any noticeable heating तो overall I am really impressed battery और performance को लेके और मैं आपको highly recommend करूंगा अगर आप mobile gaming पसंद करते हैं तो Zenfone Max Pro का 6GB variant 15,000 price range के अंदर एकदम solid choice है दोस्तों यही था extreme gaming test Asus Zenfone Max Pro 6GB में और जैसे कि आपने देखा PUBG Mobile और Asphalt 9 बहुत ही अच्छा run करता है इस phone में पर अगर आप PUBG Mobile खेलना चाते तो आपको balanced settings में खेलना पड़ेगा नहीं तो थोड़ा सा lag फिल कर सकते हैं पर Asphalt 9 बहुत ही अच्छा run करता है highest settings में तो I am really impressed इस phone का gaming performance लेकर और हम बहुत ही जल्दी इसका full review लेकर आने वाले इस channel में तो हमारे channel के साथ बने रही है और अगर आपको यह video पसंद आ है तो video को like कीजिए subscribe कीजिए हमारे channel में हम ऐसे ही मज़ेदार videos लेकर आने वाले है तो जल्दी से जल्दी subscribe कर लीजिए तो इसके साथ हम इस video को end करते है always keep smiling और मिलते है अगले video